Hello everyone, so lower limb की सारी नर्व्स को इस video में हम देख के ख़त्म करेंगे। घबराइएगा नहीं, पहली बार भी पढ़ रहे हो या रिवाइज कर रहे हो, ये video दोनों पर्पस सॉल्व करेगा। सो, पूरा video ज़रूर देखिएगा और अगर अभी तक subscribe ना किया हो तो कर दें, bell icon भी दबा दें। और आखिरी में क्वेश्चन है, हर बार की तरह उसे एक हैबिट बनाइए ताकि video आप ध्यान से सुन सकें। तो चलिए शुरू करते हैं Lower Limb की नर्व्स के साथ। तो Lower Limb, Lower Limb की नर्व्स आई कहाँ से? जैसे हम अपर लिम्ब में ब्रेकियल प्लेक्सस काफ़ी इंपॉर्टेंस से पढ़ते हैं, हालांकि लंबर प्लेक्सस इतना डीप में नहीं पढ़ते, बट वो डिराइव होती है लंबर प्लेक्सस से ventral rami posterior abdominal wall में और सैक्रल पेल्विस प्लेक्सस से पेल्विस में। सो वेंट्रल रेमाई है, एक बेसिक आपको पता होना चाहिए। अब हम इनमें किन नर्व्स की बात करने जा रहे हैं? सबसे पहले हम बात करेंगे Femoral Nerve की। सो Femoral Nerve की हम एक बार कोर्स देख लिया, फिर अब हम इसको डायग्राम के थ्रू समझेंगे। सो आपको पता है, काफ़ी अच्छे से पता होगा, थाई के जो कंपार्टमेंट्स है, सो उसमें जो anterior compartment of the thigh है उसकी नर्व है Femoral Nerve. अब ये कहाँ से अराइज होती है? सोआस मेजर, जो विद इन सोआस मेजर है, और posterior division of L two L four ventral rami. इसका क्या मतलब है अब मैं आपको डायग्राम्स के थ्रू बताते जाऊंगा। सो ये आपका है लंबार प्लेक्सस, जैसे आप ब्रेकियल प्लेक्सस बनाते थे बिल्कुल वैसा ही। अब वहां पे क्या लिखा था, femoral nerve posterior division green colour show करता है, एल टू से एल फोर, तो बिल्कुल सही, एल टू से एल फोर पोस्टीरियर डिवीजन आपका Femoral Nerve आपको मिल गई, ये आपको पता है। और इसमें जो मसल का रिलेशन है वो है सोआस मेजर। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे सोआस मेजर है और यहाँ पे लेबल्ड कर रखी Femoral Nerve. सो आपको पता चल गया कि हाँ सोआस मेजर है। और फिर आगे चल के ये आप देख सकते हैं इलियाकस लेबल्ड है। सो इन दोनों के बीच में से पास होगी। सो बेसिकली डिसेंड करेगी सोआस मेजर और फिर इमर्ज करेगी उसकी लेटरल बॉर्डर से, किन दोनों के बीच, सोआस और इलियाकस। फिर कहाँ एंटर कर जाएगी, थाई में, और थाई में कहाँ एंटर करेगी, बिहाइंड इंग्वाइनल लिगामेंट। सो आप ये डायग्राम से देख सकते हैं। एक और डायग्राम, इसको हम आगे पढ़ेंगे अभी फीमोरल शीथ के लिए। सो ये यहाँ तक का आपने याद कर लिया, ये आप इसको और अच्छे से समझ सकते हैं कि अब थाई में Femoral Nerve एंटर हो गई है बिहाइंड इंग्वाइनल लिगामेंट। सो ये आपको पता चल गया कि Femoral Nerve थाई में आ चुकी है। अब Femoral Nerve आपको पता है कि फीमोरल शीथ का कंटेंट नहीं है और फीमोरल ट्रायंगल में सबसे लेटरल मोस्ट पार्ट है, ठीक है। तो फीमोरल ट्रायंगल में ही आप वो स्प्लिट होगी एंटीरियर और पोस्टीरियर डिवीजन में, और जो एंटीरियर पोस्टीरियर डिवीजन होंगे उनके बीच में जो आर्टरी हमें देखेगी, देखने को मिलेगी वो है lateral circumflex femoral artery. So आइए इसको समझते हैं। ये आप देख सकते हैं Femoral Nerve, ठीक है, किस प्रकार से हमने दिखाया है फीमोरल ट्रायंगल के लिए। और फिर मैंने आपसे कहा कि लेटरल फीमोरल सर्कमफ्लेक्स आर्टरी, जब एंटीरियर और posterior division of femoral nerve होगा सो ये आर्टरी उसके एक प्रकार से बीच में लाई करेगी। सो ये आप इस प्रकार से समझ सकते हैं। अब हम बात करेंगे Femoral Nerve किसके सप्लाई करती है, सेंसरी और मोटर। सो आपको होप Femoral Nerve का पूरा कोर्स अब आपको समझ में आ गया होगा, आप कैसे लिख सकते हैं, कैसे याद रख सकते हैं, आपको समझ में आ गया है। सो अब हम बेसिकली शुरू करते हैं Femoral Nerve के, जो आपको कहा है anterior division, posterior division. So इसको दो मिनट देखते हैं, पहले आप ये याद रखिए मोटर ब्रांचेस। अब इलियाकस क्यों होगा आपको पता है, इलियाकस थाइस के रिलेशन में स्वास और इलियाकस वाला। सो इलियाकस को सप्लाई करेगा एब्डोमेन में और एंटीरियर कंपार्टमेंट ऑफ थाई की सारी मसल्स को। सो ये आपके लिए होमवर्क है। आगे अब जितने में भी मैं कहूँगा कंपार्टमेंट की मसल्स तो आपको पता होना चाहिए और आप उसको या हम अलग से एक वीडियो में सारी कंपार्टमेंट की सारी मसल्स का एक निमोनिक दे देंगे, ठीक है। ये आप थोड़ा सा एक पैसिवली जो होमवर्क करते हैं उससे आपको चीज़ें और अच्छे से याद रहती है। फिर क्यूटेनियस ब्रांच की बात करेंगे तो क्यूटेनियस ब्रांच के लिए आप ये देख सकते हैं, ये पूरा एरिया आपका फीमोरल क्यूटेनियस नर्व सप्लाई करती है। सो आपका एंटीरियर और मीडियल ऑफ द थाई और नी और हिप जॉइंट को आर्टिकुलर ब्रांचेस देगी। अब उसी में थोड़ी सी मदद कर दें, एंटीरियर और पोस्टीरियर डिवीजन जो है उनकी क्या क्या ब्रांचेस है। जो क्यूटेनियस ब्रांचेस है वो बेसिकली एंटीरियर डिवीजन की है। सार्टोरियस और पेक्टिनियस को एंटीरियर डिवीजन ब्रांच देगा और क्वाड्रिसेप्स फिमोरिस को पोस्टीरियर डिवीजन देगा और सेफेनस नर्व इसका पोस्टीरियर डिवीजन का कंटिन्यूएशन रहेगा, सेफेनस नर्व। सो आप अगेन इस डायग्राम में देख सकते हैं कि यहाँ पे इस डायग्राम में कि सेफेनस नर्व आपको ये पोस्टीरियर डिवीजन के लिए दिख रही है। सो, थोड़ा सा बिट्स एंड पीसेस में डायग्राम्स है, बट हमें इसको समझना पड़ेगा क्योंकि ये कहीं ना कहीं एब्डोमेन से लेके हम थाई तक का एरिया पढ़ रहे हैं। सो आई होप कि आपको Femoral Nerve एटलीस्ट अब पूरा समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से Femoral Nerve थाई में एंटर करी और क्या उसका डिवीजन है। अब हम इसी प्रकार से अगली नर्व पढ़ेंगे, Obturator Nerve. Obturator Nerve आपको बिल्कुल ईजी हो जाएगी, कुछ नहीं, आपको लगभग Femoral Nerve जैसा ही है। अब इसमें क्या है, बस एंटीरियर डिवीजन हो जाएगा सेम, एल टू से एल फोर का एंटीरियर डिवीजन, ये आप देख सकते हैं येलो से जो हाईलाइट किया है, this is your obturator nerve. So अगर आपको फीमोरल बनती है, सो ऑब्ट्यूरेटर बेसिकली क्या है, एडक्टर कंपार्टमेंट, जो मीडियल कंपार्टमेंट है उसकी मसल, उसकी नर्व है। सो अराइज करेगी ये भी स्वास मेजर के विदिन में और फिर एंटरल एंटीरियर डिवीजन से करी, ये वापस स्वास में जाएगी और इमर्ज करेगी in the medial border of ala of sacrum, ठीक है। वहां पे हम बोलते थे इलियाकस के बीच में, यहाँ पे आप देख सकते हैं सैक्रम और यहाँ पे आप देख सकते हैं Obturator Nerve. सो ये medial border of ala of sacrum के रिलेशन में आती है। सो Obturator Nerve आपको क्लियर हुई। सो Obturator Nerve का आपने यहाँ तक का रूट देख लिया और फिर डिसेंड करेगी और ऑब्ट्यूरेटर फोरामेन से पास करके मीडियल कंपार्टमेंट ऑफ थाई में आ जाएगी। ऑब्ट्यूरेटर फोरामेन उम्मीद है आपको याद होगा, ऑब्ट्यूरेटर फोरामेन, ठीक है। सो ये बिट्स एंड पीसेस के डायग्राम है, बट अगेन क्योंकि हम लिंक्ड टॉपिक पढ़ रहे हैं सो इसको हम ऐसे अच्छे से समझ सकते हैं।
और दोनों डिवीजन, ये भी बेसिकली एंटीरियर और पोस्टीरियर डिवीजन में डिवाइड हुआ, और वहां पे जैसे आर्टरी थी बीच में, यहाँ पे कौन सी अडक्टर ब्रेविस मसल है इनके बीच में। So this is all you need to know about obturator nerve. अब बात करते हैं इसकी मसल्स मतलब सप्लाई की ब्रांचेस की। सो बेसिकली अभी ये बाद में देखेंगे, पहले मोटर ब्रांचेस। तो अगेन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, अडक्टर कंपार्टमेंट ऑफ थाई आपको पता होना चाहिए, सारी मसल को सप्लाई करेगा except hamstring part of adductor magnus जो कि tibial nerve इनर्वेट करती है। सेंसरी ब्रांच में बेसिकली मीडियल की नर्व है, सो मीडियल का ही लोअर हाफ करेगी, ज़्यादा प्रोमिनेंट नहीं होता है। और आर्टिकुलर ब्रांचेस में आपकी हिप और नी जॉइंट बिल्कुल सेम, तो काफ़ी हद तक Femoral Nerve जैसा है। अब वापस एंटीरियर और पोस्टीरियर डिवीजन में आपको पता होना चाहिए, पेक्टिनियस वहाँ था, यहाँ पे रेयरली होता है, बाकी अडक्टर लॉन्गस ब्रेविस इधर, मैग्नस पोस्टीरियर डिवीजन से, ग्रेसिलिस और ऑब्ट्यूरेटर एक्सटर्नस। सो ये एक आपको ऑब्ट्यूरेटर नर्व के बारे में एक क्रिस्प आपको एक मिल गया है। अब आप कोई भी बुक पढ़ेंगे तो जो इंपॉर्टेंस है वो बस इतना ही है और आपको इतना समझना बहुत अच्छे से आना चाहिए। सो अब हम बात करेंगे sciatic nerve की, ठीक है। हम अभी तक एंटीरियर कंपार्टमेंट देख लिया, हमने मीडियल कंपार्टमेंट देख लिया, बचा क्या है पोस्टीरियर कंपार्टमेंट, तो उसकी नर्व आ गई sciatic nerve. So sciatic nerve वापस से वही कहानी, कहाँ से अराइज होगी, एल फोर से S three ventral rami. So जो कवर पेज थी वो बेसिकली आपकी sciatic nerve है, ठीक है। सो अब आप इसको समझ सकते हैं। अब आप मेरे को बताएंगे आगे का रूट इस डायग्राम के भी थ्रू देख लें, और आपको ये जो दिख रहा है स्ट्रक्चर ये भी आप मुझे बताएंगे। सो अब मैं फ्लो चार्ट बता रहा हूँ आपको। सो मैंने कहा कि leaves through greater sciatic foramen and enters gluteal region, so बिल्कुल सही बात है। फिर डिसेंड करेगा between greater trochanter and ischial tuberosity along the back of the thigh. Posterior compartment की नर्व है, सो बेसिकली वो पीछे की तरफ जाएगी और just above the popliteal fossa divide कर जाएगी टीबियल और Common Peroneal Nerve में। सो ये आपका डिसेक्शन हॉल के आपको सीन्स याद आ गए होंगे जब आपने काफ़ी टाइम तक पॉप्लिटियल फोसा और फिर ये सब डिस्कवर किया होगा। सो आप देख सकते हैं टीबियल और Common Peroneal Nerve में कैसे डिवाइड होती है sciatic nerve. सो ये आपका एक यहाँ पे आप और देख सकते हैं कि किस तरह से टीबियल और Common पेरोनियल में डिवाइड हो रही है। सो ये आपको शॉर्ट में इतना ही आपको याद रखना है sciatic nerve के बारे में, and this is quite sufficient. फिर अब हम बात करेंगे sciatic nerve की ब्रांचेस। तो बेसिकली जो इसका मोटर ब्रांचेस है ये बैक ऑफ द थाई की सारी मसल, अगेन होमवर्क, और जो आगे की सेंसरी है और जो भी है वो बेसिकली इसके जो डिविजन्स हैं टीबियल और कॉमन पेरोनियल से ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, तो वहाँ देखेंगे। सो अब हम बात करते हैं tibial nerve की। तो tibial nerve क्या हो गई आपकी, लार्जर टर्मिनल ब्रांच है sciatic nerve की। आप देख सकते थे ना इस डायग्राम में कौन सी लार्जर ब्रांच है, दिख रहा है। So this is what you need to know about tibial nerve. Larger terminal branch है, arise above the popliteal fossa, passes down through middle and posterior compartment of the leg, ठीक है, posterior compartment of the leg tibial nerve जाएगी और फिर ये एंटर कर जाएगी सोल में, deep to flexor retinaculum. Flexor retinaculum of foot भी जल्द वीडियो दे देंगे आपको।
तो passing deep to flexor retinaculum where it divides into medial and lateral plantar nerve. So tibial nerve की ये जर्नी आपको समझ में आ गई। अब आप देख सकते हैं tibial nerve जैसे वो बात हुई थी मीडियल प्लांटर और लेटरल प्लांटर नर्व में डिवाइड हो जाएगी। तो tibial nerve में भी आपको ज़्यादा कुछ इशू नहीं है, काफ़ी ईजी है। Lower Limb की नर्व्स काफ़ी ईजी हैं। तो motor branches, again motor branches में सारी, अब देखिए जहाँ वो होगी वहीं देगी, तो posterior compartment of the leg और फिर आगे चल के सोल को सप्लाई करेगी via medial and lateral plantar nerve, जो कि हम आगे चल के जब सोल और foot पे एक अलग वीडियो आएगा तो उसमें इनको डिटेल में देखेंगे। क्यूटेनियस ब्रांच, क्यूटेनियस सेंसेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। तो ये क्यूटेनियस सेंसेशन का डायग्राम है, देख सकते हैं मीडियल प्लांटर, लेटरल प्लांटर। तो वो बेसिकली क्या होगा, whole of the skin of sole of foot and toes including dorsal aspect of last phalanges through medial and lateral plantar nerves. So again anatomy is all about diagrams. अगर आपको डायग्राम समझ में आ गया सो ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं है। सो आपको ये चीज़ क्लियर होगी। अब हम बात करेंगे Common Peroneal Nerve की, जो कि कौन सी थी, स्मॉलर टर्मिनल ब्रांच थी। तो स्मॉलर टर्मिनल ब्रांच होगी तो ये भी पास करेगी पॉप्लिटियल फोसा में। और फिर यहाँ पे लिखा है कि along its upper lateral boundary just beneath the edge of biceps tendon. So again dissection को याद करिए क्या लिखा है और वो कैसे बिल्कुल सूट कर रहा है, just beneath the edge of biceps tendon, ठीक है। सो ये हो गया। Now it runs over plantaris and lateral head of gastrocnemius. Lateral head of gastrocnemius के ऊपर से let runs over this and ultimately soleus, and then it reach deep to peroneus longus, और जहां पे वो डिवाइड कर जाएगी डीप और सुपरफिशियल पेरोनियल नर्व में। सो कुछ नहीं, मसल्स का खेल है। मसल्स अगेन आपको मैं बता रहा हूँ, हर कंपार्टमेंट की मसल्स आपको बाय हार्ट होना चाहिए। हुआ तो एक निमोनिक वीडियो भी दे देंगे। तो उसके बाद ये चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई कि कैसे ये आई और फिर इसने हमें प्लांटर नर्व्स दी। So basically deep and superficial plantar nerve इसका कहानी है। और अगर हम tibial nerve की बात करें सो वो आपकी ये आपने देख लिया था मीडियल और लेटरल प्लांटर नर्व। सो ये थोड़ा सा हमें जानने की ज़रूरत है इनके बारे में। अब Common Peroneal Nerve की Deep Peronel nerve और सुपरफिशियल पेरोनियल नर्व, इनकी मोटर और सेंसरी आपको अलग-अलग पता होना चाहिए। सो जो Deep Peronel nerve है वो सारी मसल वो सप्लाई करेगी anterior compartment of the leg को, क्योंकि आपको पता है कि वो डीप है तो उससे आप सोच सकते हैं कि मसल्स का सप्लाई वहां से आया और कहाँ पे प्रेजेंट है वहां की सप्लाई करेगी। अब सेंसरी सप्लाई के लिए आपको अगेन सेंसरी सप्लाई का डायग्राम दिखा रहा हूँ, जब तक आप मोटर ब्रांच समझ लीजिए। सारी मसल लेटरल कंपार्टमेंट की सुपरफिशियल पेरोनियल नर्व से, ठीक है। तो ये आप कैसे समझ सकते हैं, बेसिकली जब हम इसका डिवीजन देख रहे हैं यहीं से समझ में आ रहा है कि कॉमन पेर, जब ये डीप पेरोनियल हो रही है हमारी, सो ये हमारी मसल्स को देंगी और सुपरफिशियल आपके लेटरल कंपार्टमेंट को देगी। सो ये चीज़ हो गई।
और जो आपकी अब सेंसरी ब्रांच की कहानी है, सो बेसिकली सेंसरी ब्रांच में आपको अगेन ये डायग्राम याद रखना है। सो आप देख सकते हैं कि सुपरफिशियल पेरोनियल आप ऐसे याद रखिए, sensitive skin cutaneous, so basically S for superficial major area supply करेगी और डीप पेरोनियल बस इतना सा एरिया सप्लाई करेगी। सो इसको एनाटॉमिकल टर्म्स में आप क्या बोलते हैं, आप इतना सा ज़्यादा एरिया तो नहीं बोलेंगे। सो बेसिकली अगर आप बोले डीप पेरोनियल होगी the skin of cleft between great and second toes, जैसा डायग्राम में देखा, और most of the skin on dorsum of foot except in जो यहाँ पे हो गया इसको छोड़ के बाकी सारी ये सप्लाई करेगी। सो इन शॉर्ट इतना आसान तरीके से आप चीज़ों को सम अप कर सकते हैं। बड़ा वीडियो बनाना मेरा कभी इनिशिएटिव नहीं रहा है, आपको हर चीज़ क्रिस्पी वे में मिल जाना चाहिए। चाहता तो एक नर्व पे एक वीडियो बना सकते थे दस मिनट का, बट वो कोई सेंस नहीं रहता है। सो आई होप कि इस वीडियो ने आपको रिवीजन में मदद की हो। सब क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। लॉकडाउन के समय में भी लर्निंग बनाए रखें। Thank you, stay safe, stay healthy.